Hello friends, this is a pick a card reading. और आज जो हमारा क्वेश्चन है कि हिडन फीलिंग्स क्या हैं आपके पार्टनर की आपके लिए, जो भी उनकी दबी हुई भावनाएँ हैं आपके लिए, जो वो आपको एक्सप्रेस नहीं कर पाते, तो वो आज हम, हम उनकी कुछ फीलिंग्स देखने वाले हैं, हिडन भावनाएँ देखने वाले हैं। तो आप देख सकते हैं दो ऑप्शन है यहाँ हमारे पास। First option we have Jan January and second option we have the May, और you may also choose like number one और नंबर फाइव। तो जिस तरह भी आप चूज करना चाहते हैं चूज कर सकते हैं, या तो इसकी आउटर इमेज देख के चूज करना चाहते हैं, मंथ लिखा हुआ है उससे चूज करना चाहते हैं, या वन नंबर या फाइव नंबर, ठीक है। जो भी आपको, अ, ड्रॉन फील कर रहे हैं आप, वो कोई भी एक ऑप्शन आप चूज कर लीजिए। चलिए, ज़्यादा टाइम चाहिए तो आप पॉज कर लीजिएगा वीडियो को। हम स्टार्ट करेंगे फर्स्ट ऑप्शन से। तो नंबर वन आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, जनवरी में आपका या उनका बर्थडे आ सकता है, या जनवरी मंथ किसी ना किसी वे में सिग्निफिकेंट रहा, या अगले, अगला साल का आने वाला जनवरी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है इस कनेक्शन में। और number one, right, that is maybe important date for you. चलिए अब स्टार्ट कर लेते हैं हम pile number one, hidden feelings of your partner. Hidden feelings of your partner. Seven of wands आया है, किंग ऑफ पेंटिकल। आपका पार्टनर इस कनेक्शन को लेकर काफी डिफेंसिव है फ्रेंड्स, सिर्फ आउटर दिखाने के लिए ही नहीं, अंदर से भी ये हिडन हो सकता है कि आपका पार्टनर किसी चीज की वजह से यहाँ डिफेंसिव हो गया है इस कनेक्शन को लेकर, मतलब इन्वेस्ट नहीं करना चाहता इस कनेक्शन में। कुछ लोग यहाँ ट्रिगर होते हुए नजर आएँगे, ठीक है, मेरे व्यूअर्स, उनको शायद ये चीज सुनने में अच्छी ना लगे या किसी वे में ट्रिगर करे, बट आपका partner I don't know why, वो हम आगे देखेंगे कार्ड्स में, बट यहाँ डिफेंसिव ऊर्जा में है, कोई इन्वेस्टमेंट करके नहीं राजी अभी, पता नहीं क्यों, जैसे मन उठ गया हो, ठीक है, मन उठ जाना, वो वाली एक भावना यहाँ शो हो रही है कि नहीं मुझे यार बहुत हो गया, अब डील नहीं करना, बस अब मुझे शांति चाहिए, पीस चाहिए, कंटेंटमेंट का भाव चाहिए, अब मुझे हेल्दी बाउंड्रीज क्रिएट करनी है अपने आसपास, ठीक है, मुझे किसी चीज़ में इन्वॉल्व नहीं होना है, ऐसा सा अंदर से फील कर रहा है आपका पार्टनर, ठीक है, जैसे थक गया हो कि बस बहुत हो गया, वो वाली ऊर्जा है यहाँ। किंग ऑफ पेंटिकल जो है यहाँ पे अपनी स्टेबिलिटी को लेकर थोड़ा कॉन्शियस हो रहा है, सेल्फ लव कर रहा है, अपनी मनी पे ध्यान दे रहा है, खुद को बेस्ट वर्जन बनने, बनाने में लगा हुआ है, मतलब अपनी जो स्टेबल चीज है खुद पे काम करना, वो चीज पे इंपॉर्टेंस है। आपको लेकर अभी जरा ये डिफेंसिव है कि मुझे सिर्फ अभी अपने खुद पे ध्यान देना है, आस पास की जो सराउंडिंग्स हैं उस पर मुझे ध्यान नहीं देना है। अंदर से ये इंसान इस तरीके से बिहेव कर रहा है।
हिडन भावनाएं हैं ये। चलिए और देखते हैं आपके पार्टनर की हिडन भावनाएं क्या हैं आपके लिए। Pile number one, six of pentacle, balance बना रहा है अपनी लाइफ में, इमोशंस का बैलेंस, मनी का balance and bottom of the deck hermit card, फिर से आइसोलेशन। ये इंसान अकेले रहना पसंद कर रहा है, या तो मेडिटेशन करता होगा या किसी भी वे में स्पिरिचुअल या ट्रेडिशनल हो सकता है, ठीक है। फेथ डिवाइन में सरेंडर कर दिया है डिवाइन को और खुद इस कनेक्शन से कोई उम्मीद नहीं लगा रहा ये इंसान। इस कनेक्शन से ना कोई उम्मीद है इसे, ना ही कुछ। ये अपना अकेला खुद में खुश रहना सीख रहा है, आप कह सकते हैं यहाँ खुद में कंटेंट रहना सीख रहा है, मेडिटेशन कर रहा है, खुद की शांति पीस में रहना पसंद कर रहा है, अकेले रहना पसंद कर रहा है। ना सिर्फ आपके, ये दूसरे लोगों से भी ज़्यादा इन्वॉल्व होके अभी नहीं राजी, इस तरीके की इसकी ऊर्जा है। अपनी सिचुएशन, अपनी मनी, अपने इमोशंस को बैलेंस कर रहा है, ठीक है। अपने आसपास के कुछ फैमिली मेंबर्स या दोस्त या कुछ कोई भी है, किसी को अपना हेल्पिंग हैंड प्रोवाइड कर रहा है, काइंड नेचर है, किसी की हेल्प कर रहा है अपनी लाइफ में, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो इंसान है आपसे डिटैच, पाइल नंबर वन आपसे डिटैच फील कर रहा है, ठीक है, या डिटैचमेंट का भाव है यहाँ। फाइव ऑफ कप्स, डिटैचमेंट का भाव आ कहाँ से रहा है? क्योंकि ये इंसान डिसअपॉइंटेड है इस कनेक्शन से। इस कनेक्शन में इस इंसान को डिसअपॉइंटमेंट मिली है, जिसकी वजह से ये इस तरीके का हो गया है, ठीक है। या चलिए और हम देखते हैं यहाँ एडवाइस, इस कनेक्शन के लिए एडवाइस देखेंगे। इस कनेक्शन के लिए यूनिवर्स की आखिर क्या एडवाइस है। ये आना चाहता है, ये भी देख लेते हैं, देखते हैं क्या आया है। केयरिंग कनेक्शन, वैसे तो ये कनेक्शन केयरिंग है, ठीक है, ऐसा नहीं है कि यहाँ केयर नहीं है। अबंडेंस, यहाँ मुझे ऐसा लग रहा है आपका पार्टनर जो है स्टेबिलिटी और अबंडेंस चाहता है अपनी लाइफ में। हॉस्टेलिटीज, किसी को की हेल्प कर रहा है किसी वे में, या तो हेल्प पा रहा है ये इंसान, ठीक है। Last card we have seven chakra archangel Uriel, meditation. कुछ लोग यहाँ, ये जो आपका पार्टनर है ये मेडिटेशन में हो सकता है, स्ट्रांगली मेडिटेशन कर रहा है। यहाँ आपको भी सलाह दी जा रही है थोड़ा जो है सेवन चक्र होता है डिवाइन यूनिवर्स से जुड़ने का नंबर, सॉरी चक्रा, राइट। तो यहाँ पे ये जो इंसान है ना डिवाइन से कनेक्ट होकर शांति, और इसका अभी आपसे डिटैचमेंट है और सिर्फ अभी इसका अपना जिस पे भी विश्वास करता है अपने डिवाइन पे, ठीक है। तो ये सरेंडर का भाव, तो ये उस वे में कुछ इंसान आपको करता हुआ दिखेगा अभी। चलिए हम दूसरे कार्ड से ले लेते हैं, ये इंसान करंटली अपनी लाइफ में क्या कर रहा है।
करंटली अपनी लाइफ में क्या कर रहा है? न्यू बिगनिंग करना चाहता है अपनी लाइफ में। न्यू बिगनिंग, एक नई शुरुआत, पुराना सब भूल भाल के एक नई बैलेंस्ड वे में एक नई शुरुआत करना चाहता है आपका partner. Rebirth, rebirth is again old self, old cycle, पुरानी चीजों को खत्म करके दोबारा नया जन्म, नई शुरुआत। ये इंसान का फोकस है डिवाइन की शरण में जाकर एक नई शुरुआत करने की इसकी इच्छा है। ठीक है, चलिए कुछ लव मैसेजेस ले लेते हैं आप लोगों के लिए। कुछ लव मैसेजेस इस इंसान की तरफ से। ओके, ये आना चाहता है। इस इंसान की कुछ हिडन भावनाएँ आप लोगों के लिए, कुछ हिडन फीलिंग्स जो ये खुद भी एक्सेप्ट करने को रेडी नहीं है, ऐसी कुछ भावनाएँ चलिए देख लेते हैं। I want to give you the world. In reality this person is like ignoring their own feeling. Real में ये इंसान आपको दुनिया जहान की खुशियाँ देना चाहता है। I love your sense of humour. इस इंसान को आपका सेंस ऑफ ह्यूमर पसंद है, बट ये खुद की ही भावनाओं से अभी जो है रन करता हुआ और शांति की तलाश में दिख रहा है ये इंसान, ठीक है। बट फीलिंग्स तो हैं, केयरिंग कनेक्शन है ये। You will be in my heart and, uh, heart until death and beyond. आप हमेशा उनके दिल में रहेंगे, ठीक है। The taste of your presence it's something I will never ever be able to forget. आपको कभी भूल नहीं सकता ये इंसान। Last message, so we meet again my dear friend through space and across time. इसे लगता है कि आप फिर किसी मोड़ पे फिर से मिलेंगे, ठीक है। नियर फ्यूचर में कोई इस इंसान का मूव आपकी तरफ क्या रहेगा? नियर फ्यूचर में कोई एक्शन लेगा ये इंसान आपकी तरफ या नहीं? पाइल नंबर वन, क्या यहाँ ये इंसान कोई एक्शन लेगा? थ्री ऑफ स्वोर्ड्स, पेन है, हर्ट है, और ये nine of fire again struggles. Near future में ये इंसान मुझे नहीं लगता कोई अभी स्टेप ले रहा है। Pile number one, no, pain बहुत है यहाँ। इस इंसान को ऐसा भी लगता है यहाँ because of third party कुछ लोगों के केस में इसे धोखा मिला है या समथिंग जिसकी वजह से ये डिफेंसिव हो गया है, ठीक है। तो ये इंसान इस कनेक्शन की वजह से बहुत हर्ट हुआ है और उस हर्ट को हील करने की कोशिश कर रहा है, डिवाइन को सरेंडर करने की कोशिश कर रहा है, अपनी लाइफ में एक नई शुरुआत करने की कोशिश कर रहा है, और अभी ये आपकी तरफ कोई एक्शन लेता हुआ मुझे तो नजर नहीं आ रहा, राइट, नियर फ्यूचर में। तो ये थी आपकी रीडिंग पाइल नंबर वन। कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताइएगा। Let me move on to pile number two.
Hello friends, hello pile number two. अगर आपने ये चूज़ किया है मई और फाइव नंबर, तो हो सकता है फाइव नंबर या फाइव डेट या फाइव नंबर आपके लिए लकी हो किसी भी वे में, राइट। और मई का महीना इंपॉर्टेंट हो सकता है, आने वाला मई आप लोगों के लिए, राइट। चलिए देख लेते हैं pile number two, hidden feelings आपके पार्टनर की। स्टॉक कर रहा है पाइल नंबर टू, आपका पार्टनर हैवीली आपको स्टॉक कर रहा है दूर से, या तो आपको सोशल मीडिया या समथिंग, बट डेफिनेटली एक स्टॉकर की यहाँ एनर्जी है। ऑब्जर्व करता है आपकी हर एक एक बात की, आप कब कैसे रिएक्ट करते हैं, हर चीज़ को बहुत ध्यान से ऑब्जर्व करता है। आप कैसे हंसते हैं या आपका कोई पर्टिकुलर वे ऑफ एक्शन या ठीक है, तो बहुत डीप तरीके से आपको ऑब्जर्व करता है ये इंसान। अगर आप साथ में हैं और अगर दूर हैं तो स्टॉक कर रहा है, सोशल मीडिया वगैरह समथिंग, राइट। क्या हिडन फीलिंग्स हैं आपके पार्टनर की? इस इंसान को ना आपको छुप छुप के देखना बहुत पसंद है। मे बी आपके सामने उतने क्लियरली ये आपको नहीं बात कर पाता या समथिंग, कुछ लोगों के लिए मैसेज है। इसे कंफर्टेबली देखना पसंद है, छुप छुप के आपको देखना पसंद है। पाइल नंबर टू, ओके, ये आपका एक्सो हो सकता है। नाइन ऑफ स्वोर्ड्स है यहाँ, किंग ऑफ वॉन्ड्स है यहाँ, जजमेंट कार्ड है। ये आपका कोई एक्स हो सकता है, ठीक है, जो आपको बहुत हैवीली स्टॉक कर रहा है और आपके साथ एक दूसरा मौका चाहता है, रिकंसाइल करना चाहता है, ठीक है। एंग्जाइटी ले रहा है बहुत ज़्यादा सोच सोच के। किंग ऑफ वॉन्ड्स, हालांकि ये आपको दिखाएगा that I am okay, I am totally fine, ठीक है। और अपनी लुक्स पे बहुत ध्यान देने वाला ये इंसान है, अपनी अपीयरेंस को लेकर कॉन्शियस होगा आने वाले दिनों में, या तो ऑलरेडी इसका नेचर हो सकता है। अंदर से बहुत पैशनेट फील करने वाला है ये इंसान, आपके लिए बहुत ज़्यादा पैशन है यहाँ, आपके बारे में बहुत सोचता है, ओवर थिंकिंग करता है, जिसकी वजह से हो सकता है रात को सोता भी ना हो ये इंसान। तो यहाँ ओवर थिंकिंग वाली एनर्जी है, पैशन है आपके लिए, अट्रैक्शन है, स्टॉकिंग की एनर्जी है यहाँ। दूसरा मौका चाहता है, रिकनसाइल करना चाहता है, आपकी वैल्यू का एहसास हुआ है इसे, इस इंसान को अपनी इंट्यूशन को सुन, सुन के आपकी तरफ आना चाहता है, आपको अट्रैक्ट करना चाहता है अपनी तरफ, तो अपनी लुक्स पे ध्यान दे रहा है या समथिंग लाइक that, right. तो ये इसकी हिडन फीलिंग्स है, आपको अट्रैक्ट करना चाहता है ये अपनी तरफ, फिर से आपको वापस चाहता है अपनी लाइफ में। That is the hidden thing. Pile number two, एक कार्ड और लेते हैं। Okay, emperor and the sun. ये इंसान एम्परर बनना चाहता है, अपना बेस्ट वर्जन बनना चाहता है। हालांकि प्राइड एंड ईगो बहुत है इस इंसान में, आप ये नहीं एक्सपेक्ट कर सकते कि ये अभी आकर सरेंडर करके आपको अपने इमोशंस व्यक्त करेगा, नो।
ईगो स्टिल प्रेजेंट है, दोनों ही कार्ड में किंग वाली एनर्जी है यहाँ। मैनिफेस्ट कर रहा है बैकग्राउंड में आपको, ये कार्ड गिर गया, ठीक है ना। सन कार्ड दिखा रहा है ये आपके साथ एक नई शुरुआत, न्यू बिगनिंग चाहता है, न्यू बिगनिंग सुनाई दे रहा है मुझे। ये फिर से एक नई शुरुआत, पुरानी सब ओल्ड चीज़ों को भूल के एक नई शुरुआत करना चाहता है। हालाँकि इसकी प्राइड और ईगो बिल्कुल अभी वैसी की वैसी है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम इस कनेक्शन से रिलेटेड कोई एडवाइस डिवाइन की, डिवाइन की advice related to this connection. इतने सारे card, no no no, let me shuffle again friends, give me a second. Any advice, okay. So here we have the temple path. हो सकता है आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हो या किसी तरीके की spiritual journey में हो, अवेकनिंग में हो, अटैचमेंट, स्ट्रॉन्ग अटैचमेंट फील कर रहा है ये इंसान। यहाँ भी नंबर फाइव आया है, यहाँ भी फाइव है। चेंजेस आ रहे हैं यहाँ कुछ, ठीक है, बदलाव लाना चाहता है इस कनेक्शन में। अटैचमेंट बहुत स्ट्रांगली फील कर रहा है आपके लिए, ऑब्सेशन हो रहा है इस इंसान को बेसिकली आपसे। पाइल नंबर टू वालों को बहुत ज़्यादा ऑब्सेशन हो रहा है, अटैचमेंट हो रहा है, हैवीनेस फील हो रही है, अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं बना के रखा जा रहा, ठीक है। एक डेस्परेट सी एनर्जी निकल रही है कम्युनिकेट करने की या बात करने की या देखने की, ठीक है। अंदर से हैवी हार्ट फील कर रहे हैं पाइल नंबर टू वालों के पार्टनर उनके लिए। चलिए करंटली अपनी लाइफ में क्या करता हुआ नजर आएगा ये इंसान? ओके, क्या है ये कार्ड्स? परसिवरेंस एंड अबंडेंस। ये इंसान चाहता है अपनी लाइफ में अब अबंडेंस, स्टेबिलिटी, ठीक है। अब इस इंसान को कुछ ग्राउंडेड चीज़ें चाहिए, स्टेबल चीज़ें चाहिए। आप उनके लिए अबंडेंस की तरह हैं, आपके साथ अबंडेंस और हैप्पी फैमिली इमेजिनेशन में अपनी सोचता रहता है ये इंसान। इस इंसान का मेन फोकस अबंडेंस है, मनी है, स्टेबिलिटी है। ये उसे पाने में लगा हुआ है अपनी लाइफ में। चलिए कुछ लव मैसेजेस ले लेते हैं और रैप इट अप करते हैं सिचुएशन को। कुछ लव मैसेजेस आपके पार्टनर की तरफ से। पाइल नंबर टू, क्या हिडन फीलिंग्स हैं आपके पार्टनर की आपके लिए?
ओके, काफ़ी हैं। चलिए रीड आउट कर लेते हैं। There's a strange and deep connection between us. इस इंसान को लगता है कोई डीप कनेक्शन है आप दोनों का, सोलफुल सा। I try to stop those feelings but now you are burning hotter and brighter than ever within me. मैंने क्या बोला, ये इंसान बहुत ज़्यादा ऑब्सेशन फील कर रहा है आपके साथ। जितना ये दबाता है अपनी फीलिंग्स को आपके लिए, उतना ज़्यादा वो फीलिंग्स बढ़ जाती हैं। I was not looking for this, I don't know how to deal with this. Real में इस इंसान ने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इसको आपसे प्यार भी हो सकता है। I saw myself in you the first time I laid eyes on you. आप में इनको खुद की ही झलक दिखती है कहीं ना कहीं। You are my secret passion. आप उनका पैशन है, पैशन बहुत है इस इंसान को आपसे। चलिए नियर फ्यूचर में कोई एक्शन अगर ये इंसान आपकी तरफ लेगा, रिकंसिलेशन चाहता तो है पर क्या एक्शन लेगा कोई आपकी तरफ, वो देखते हैं। नियर फ्यूचर में पाइल नंबर टू वालों का पार्टनर क्या कोई एक्शन लेगा उनकी तरफ। यहाँ आया है हाई प्रीस्टेस, स्ट्रेंथ, जस्टिस। ये इंसान जस्टिस करना चाहता है, इसकी इंट्यूशन इसे गाइड कर रही है, स्ट्रेंथ जुटाने की कोशिश कर रहा है। अगर पास्ट में इस इंसान ने आपके साथ कुछ भी गलत किया है, ये उस चीज़ को सही करना चाहता है, जस्टिस प्रोवाइड करना चाहता है आपको। जजमेंट और जस्टिस दोनों दिखाते हैं कि ये इंसान जो है सेकंड चांस चाहता है आपके साथ, कुछ ऑफिशियल, कुछ मैरिज, कुछ रियल में कुछ चाहता है आपके साथ, ठीक है, जस्टिस करना चाहता है, उसके लिए स्ट्रेंथ जुटाता हुआ नजर आएगा। हाई प्रीस्टेस, ये चीजें आपसे हिडन हो सकती हैं, अपनी इंट्यूशन को ये इंसान सुन रहा है, इसकी इंट्यूशन आपकी तरफ इसे पुश कर रही है। और दिस इंसान ये जो है ना, ये इंसान ये आपके साथ रियल में कुछ सॉलिड चाहता है, ठीक है। हालाँकि यहाँ पे अभी स्ट्रेंथ जुटाते हुए नजर आएगा। नियर फ्यूचर में हो सकता है ये इंसान ट्राई करेगा कि स्ट्रेंथ जुटा के आपसे बात करे, ठीक है। तो ये थी आपकी रीडिंग, कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताइएगा। Okay friends, bye bye.